तो आज की वीडियो में समझेंगे लाइट के और यूनीट के बारे में खोल कर देखेंगे इस बॉक्स को क्या होते हैं इसके कंटेंट, क्या-क्या मिलता है इसके साथ आपको, इसके यूस क्या होते हैं और कैसे इसको यूस किया जाता है, साथ ही जानेंगे इसके मार्केट इसके बारे में भी तो हेलो फेंट्स मैं हूँ डॉक्टर हरी संकर सोनी बिट डॉक्टर कलपेश चंदरवनसी और आप देख रहे हैं इजी डेंटिस्ट्री तो चलिए ओपन करते हैं इस बॉक्स को इस छोटे से इंट्रो के बाद चलिए देखते हैं इसको ऐसे पैकिंग में यह आता है यहां उपर लिखा हुआ LED वायर और वायरलेस क्यूरिंग लाइट वायर के साथ भी आप इसको यूज़ कर सकते हैं यहां पर बना हुआ फोटो लाइट के और यूनिट का चलिए इसको उपन करके देखते हैं उपन करने से पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट अगर आपने अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर ले और इसी तरीके की वीडियो से अपडेट रहने के लिए बैल आइकन को क्लिक कर ले चलिए इसको ओपन करते हैं तो सबसे पहले इसके साथ मिलता है आपको एक इंस्ट्रक्शन मैनुवल इंस्ट्रक्शन गाइड इसमें अलग-अलग ताइप के प्रोड़क्ट दिये हुए है जो लाइट के और यूनिट है उसके अलग-अलग मॉडल दिये हुए है इसके बाद एक आई प्रोटेक्टर इसके साथ आपको मिलता है इसको शिल्डिंग सीट भी हम बोलते हैं काफी तेज लाइट यह होता है इसलिए इसके फ्रेंट में हम लगाकर यूज करते हैं आखों को प्रोटेक्ट करने के लिए इसका यूज हम करते हैं इसके बाद इस के लिए हम यूज़ करते हैं और इसके सामने कैप दिया हुआ है एक अब आते हैं हमारे मेन प्रोड क्रोडक्ट में लाइट के और इंडिवाई सिर्फ लाइट के यूईनिट या लाइट गन भी इसको हम बोलता है तो चलिए इसको देखते हैं यहां पर एक दिया हुआ है प 20 seconds and 30 seconds के लिए इसमें जो बीच वाला मोड है वो अल्टरनेटिव लाइट के लिए है अल्टरनेटिव क्योरिंग करता है अभी हम देखेंगे कैसे मेन्यू बटन मैंने आपको बता दिया साइड में यहाँ पर एक इंडिकेटर दिया हुआ है बैटरी इंडिकेटर अब आप हम इसको अटेज करते हैं अभी मैं करके आपको दिखाऊंगा और इसके पीछे दिया हुआ है चार्जिंग पॉइंट जहां पर हम चार्जर को करेक्ट करते हैं तो चलिए इसको अन करके हम देखेंगे पहले में यह लगा लेता हूं तो जो यह आई प्रोटेक्टर है आई इसको हम यहां लास्ट तक प्लेस कर लेते हैं इसके बाद जो लाइट सोर्स है हमारा यहां पर इसको हम प्लेस करते हैं चलिए इसको ओन करके देखते हैं तो यह पावर बटन दिया हुआ है यह दिखे यह अभी फरस्ट मोड में है यह 10 सेकंड दिखा रहा है अभी अभी ह के लिए तब इसको करके देखते हैं सामने में आपको दिखा लेता हूं तो अभी मैं इसको फर्स्ट मोड में रख रहा हूं मेन्यू बटन को आप दभाएंगे फर्स्ट मोड में आ जाएगा 10 सेकंड इसमें कंटिनियस लाइटिंग देगा आपको 10 सेकंड के लिए आपको मेन्यू से आपको इसेट करने के बाद फिर से आप पावर बटन को आपको आउन करना है यह देखें यह 10 सेकंड तक क्योरिंग के लिए और यह जो आई शील्ड है देखें लाइट इतना कम हो जाता है हर 5 सेकंड में यह आपको एक अलाम साउंड देता है और बंद करने के लिए इसमें आटोमेटिक आफ का सिस्टम है अगर आप इसको रख देते हैं आपको बंद नहीं करना है आप इसको रख देते हैं आटोमेटिक लिए 20 सेकंड के बाद बंद हो जाता है अब इसमें जो alternative curing का है वो आपको मैं आपको दिखा रिएता हूँ second mode में हम जाएंगे तो अभी continuous lighting नहीं देगा alternative lighting देगा फिर से हमको power button को on करना है तो ये alternative light इसमें देगा तो मैं इसको और हर 5 second के बाद आपको एक alarm signal ये देगा और जब हम इसको रख देते हैं तो ये 20 second के बाद alarm देने के बाद अपने बंद हो जाएगा तो जान लेते हैं अभी इसका price तो ये product आपको market पर मिल जाएगा 1800 से 1200 रुपे के बीच में है तो आज का वीडियो complete हुआ friends अगर आपने इस product को यूज किया है तो आप इसका review दे सकते हैं comment पर और अगर आपको वीडियो पसंद आया हो आपके लिए helpful रहा हो तो इस वीडियो को like कर दें शेयर कर दें अपने friends के साथ और comment section में आकर बताएं कि वीडियो आपको कैसा लगा और किन products की unboxing आप देखना चाहते हैं और जाने से बहले subscribe करना ना भूले मिलते हैं next वीडियो में Thank you friends